हालो गाइज वालकम बेक तो मैं चनल लगें तो रहे इस टोपिक इस हाव वी कन कंफिगर तो Micromax data card in Windows 10 8 और 8.1 हम किस तरह से Micromax data card को के drivers को configure कर सकते हैं 8 8.1 on Windows 10 में because drivers support नहीं करते हैं सबसे पहले हम अपनी डिवाइस को कनेक्ट कर लेते हैं अपनी शिस्टम के साथ और उसको जो राइट क्लिक करके ओपिन करते हैं ओके एंड सबसे पहले इसकी properties में जाते हैं सेटप की properties में जाते हैं एंजन compatibility mode को हम on कर लेते हैं Windows 7 के लिए because इसके driver Windows 7 के लिए support करते हैं same हम so modern के जो हमारा EXC है उसके साथ करते हैं इसको भी compatibility mode के लिए on करते तो और इसमें चेक कर लेते हैं कि run as an administrator okay and now we can close this window and हम इस पर double click कर सकते हैं so that यह जो है हमारा installation के लिए इसमें start हो जाए okay so now हम जो मिलकुल genuine method है जो हमारा method है जिस तरह से हम previously install करते हैं उस तरह से install करेंगा और देखी यहां पर जो है हमारे drivers जो fail होगे हमको इसको restart नहीं करते हैं system को and again हम C drive में जाते हैं जहां पर यह जो हमारा drivers है इसका जो पूरा software वो इंस्टाल हुआ है तो micromax यहां पर हम search करते हैं देखे micromax यहां पर usb manager है okay now इसके drivers folder में जाते हैं and just जो भी windows है हमारी अगर हमारी 64 bit windows है तो हम 64 bit windows पिजाएंगे 32 bit windows है तो windows 32 bit windows पिजाएंगे तो हम check कर लेते हैं हमारी windows कुनसी है तो मेरा windows 10 64 bit operating system है तो मैं windows 7 64 bit वाले folder में आपे जाओगा okay so अगर आपका 32 bit है तो आप 7 के 32 bit option पिजाएंगे यहां पर आप right click करके इनको जो है install कर सकते हो first और second दौनों को order okay and now second one okay तो अभी हमारी drivers configure हो चुके हैं and हमने micromax usb manager को install कर दिया है and now हमारी जो हम इसको एक बार restart करके देखते हैं लेकिन यह अभी भी properly work नहीं करेगा अभी भी no device दिखा रहा है okay so हम system को एक बार restart करते हैं और then check करते हैं कि यह जो है सब कुछ properly होगा या नहीं so okay हम system restart कर चुके हैं now again अब हम फिरसे अपने usb manager को directly start करते है micromax usb manager को तो हमारी dxtop पर icon है हम वहाँ से start कर सकते है directly okay हमने device को प्लग किया device प्लग करते भी करते ही वह भी automatically start हो जाएगा तो देखिए अब जो है यह जो हमारा manager है वह searching कर रहा है signals की search कर रहा है कि कौन सा SIM जो है मेरे data card में लगा हुआ है और किस तरह की signals मेरे को catch करने है okay let's wait maybe आपका जो USB manager है वो no device का इसके बाद लेकिन आपको around five minutes to wait करना है और five minutes के बाद वो automatically आपके signals देखा देगा so okay so thank you thank you for watching my video bye bye take care मिलते नेक्स वीडियो में with a new topic तब तक के लिए please subscribe your videos and share my videos